नमस्ते friends, welcome to advance kala. आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। देखिए दोस्तों, ये पर्दे का बचा हुआ कपड़ा है जिसका आज हम reuse करेंगे। तो इसका मैं आपको नाप बता देती हूँ। यहाँ से सेवनटीन इंचेस है और यहाँ से है ये ट्वेल्व इंचेस। अब ये जो प्लेन पट्टी है ना दोनों साइड, वो हम कट कर लेंगे। उसके बाद देखिए ये जो बचा हुआ कपड़ा है ना, उसे ऐसे फोल्ड कर लीजिए, अच्छे से इसकी सलवटें निकाल दीजिए। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे टू इंचेस पे मार्क करें और नीचे भी टू इंचेस पे मार्क कर लीजिए। और ये हमने बॉक्स बना लिया और वन पॉइंट फाइव इंचेस पे हमने मार्क कर लिया यहाँ पे। और यहाँ पे दोनों साइड हमने थोड़ा सा राउंड शेप दे दिया है। अब हम ये जो हमने मार्क किया है वो कट कर लेंगे। तो ये हमने कट कर लिया है और इसमें हम ना ही फोम यूज़ करेंगे और ना ही अस्तर यूज़ करेंगे, ना ही बुकरम, ना ही bag. और फिर भी हमारी बहुत ही प्यारी सी bag रेडी होगी। थर्टीन बाय टू इंचज़ की ये जो स्ट्रिप है वही हमने कट कर लिया। इसे ऐसे फोल्ड कर ले और stitch कर ले दोनों साइड। तो देखिए ये हमारी स्ट्रिप फोल्ड होके रेडी हो गई। अब हम यहाँ पे ये हैंगर को ऐसे अटैच कर लेंगे। उसके बाद मैंने ये सिंपल सा फैब्रिक लिया है, तो इसका नाप है नाइन बाय थ्री इंचज़। और ये जो दो पार्ट है ना, उसे हमें यहाँ पे रखना है सीधी साइड, और ये जो स्ट्रिप है उसे उल्टा रखिए और यहाँ से लेके यहाँ तक stitch कर लें। stitch करने के बाद जो एक्स्ट्रा है वो हम कट कर लेंगे, जो हमने शेप दिया है वो रखेंगे, बाकी कट करेंगे और छोटे-छोटे हम नोचिस लगा देंगे यहाँ पे साइड में और सेंटर में भी नोचिस लगा लेंगे। नोचिस लगाने से जब हम इसे सीधा करेंगे तो इसकी फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो देखिए यहाँ पे हमने अच्छे से नोचिस लगा लिए और इसे कर देंगे सीधा। तो दोनों साइड हमने लगाया था। अब इसके ऊपर हम कर देंगे प्रेस stitch. अब देखिए यहाँ पे दो पार्ट लेने हैं ऐसे टेन बाय फाइव इंचज़ के, इसे ऐसे फोल्ड करके stitch कर लें। यहाँ पे आप सिंपल कपड़ा यूज़ कर सकती हैं अगर आपको पॉकेट बनाना है तो। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से, और ये जो बड़ा है ना उसे आप ऐसे प्लेट ले लीजिए और stitch कर लीजिए। तो ये दोनों साइड पॉकेट हो जाएंगे जिसमें आप अपनी छोटी-छोटी चीज़ें अलग-अलग से रख सकती हैं। और नाइन इंचेस की हम जिप लेंगे। देखिए जिप को ऐसे ओपन कर लीजिए और यहाँ पे ऐसे stitch करके अटैच कर लीजिए। दोनों साइड आपको यहाँ पे ऐसे जिप को अटैच कर लेना है और इस तरीके से रखना है। अब बारी है जिप के अंदर हम डाल देंगे runner को। तो देखिए runner को डालना आसान है, जो ओपन पार्ट है वहाँ से हमें जिप को पुश करके डाल देना है। उल्टा कर लीजिए bag को, ऐसे हमें उल्टा कर लेना है।
उसके बाद हमें नीचे बॉटम बनाना है, इसीलिए 1.5 इंचेस पे मार्क करेंगे आगे और पीछे। और देखिए ऐसे ही दूसरी साइड भी हमें मार्क करना है और ये देखिए ऐसे हमें प्लेट लेके दोनों मार्क को मिला के यहाँ पे stitch कर लेना है और ये जो अंदर की ओर रखना है और ऐसे stitch करना है। और यहाँ पे भी हम उसी तरीके से stitch करेंगे दूसरी साइड और ऐसे देखिए ये हम ऐसे प्लेट ले लेंगे जैसे उस साइड लिया है। देखिए दोनों साइड हमारा stitch हो गया है। अब हम इसे कर देंगे सीधा। तो देखिए कितनी प्यारी सी ब्यूटीफुल सी सिंपल सी हमारी स्मॉल handbag रेडी हो गई। और यहाँ पे देखिए अंदर बहुत सारा स्पेस है और दो पॉकेट है, तो टोटल थ्री पॉकेट वाली ये हमारी bag हो गई है रेडी। तो आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके बताना और वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ फ्रेंड सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।